जय शनि देव मित्रों, हम इस वीडियो में सिर्फ मकर लगन के जातकों के लिए अक्टूबर 2023 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे। अक्टूबर के महीने में सूर्य और मंगल का बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन होगा और सूर्य, केतु और मंगल की युति आपकी कुंडली के 10 भाव में बनेगी, जिसके कारण ये गोचर आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इन सभी महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन का आप लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब हम चर्चा करते हैं व्यवसाय और करियर संबंधित ये महीना कैसा रहेगा। आपकी कुंडली में जो वर्तमान समय के ग्रह सूर्य और बुध आपके नवम भाव में हैं, यह आपके भाग्य भाव के साथ होने के कारण कुछ नकारात्मक प्रभाव पैदा कर सकते हैं। सूर्य जो कुंडली के 8 भाव के स्वामी हैं, वे भी भाग्य भाव में हैं, जिससे कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। सूर्य भाग्य भाव में होने से आपके वित्तीय स्थिति पर असर डाल सकते हैं, विशेषकर यदि आप छोटे भाई बहन के साथ कोई व्यापार कर रहे हैं। यह वित्तीय दिक्कतों को उत्पन्न कर सकता है और कारोबार में लाभ कम होने की संभावना हो सकती है। यदि आपके छोटे भाई बहन के साथ व्यापार कर रहे हैं तो पारिवारिक मुद्दे उत्पन्न हो सकते हैं। साझा व्यापार के कारण किसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है और इससे परिवार में तनाव बढ़ सकता है। भाग्य भाव में सूर्य की स्थिति कार्यों में चुनौतियों को दर्शा सकती है। यह संघर्ष और प्रतिस्पर्धा की बढ़ती दिक्कतें दिखा सकता है और सफलता प्राप्त करने में विलंब का कारण बन सकता है। भाग्य भाव में सूर्य की स्थिति आपकी जीवन में अस्थिरता उत्पन्न कर सकती है, जिससे आपके भाग्य में अचल और स्थिरता की कमी हो सकती है। यह सूर्य की स्थिति आपके मानसिक स्वास्थ्य पर भी दरार डाल सकती है और आपको तनाव में डाल सकती है। वर्तमान समय में आपकी कुंडली में मंगल और केतु आपके 10 भाव में हैं, जो आपके कार्यालय में मानसिक तनाव को बढ़ा सकता है। मंगल क्रियाशीलता, उत्साह और समर्पण का प्रतीक है, लेकिन जब यह 10 भाव में होता है तो यह आपके कार्यस्थल में प्रतिस्पर्धा और जीवन के लिए लक्ष्य की ओर अधिक ध्यान केंद्रित कर सकता है। यह आपके साथी कर्मचारियों के साथ मानसिक तनाव और असमंजस को भी बढ़ावा दे सकता है, क्योंकि प्रतिस्पर्धा बढ़ सकती है। केतु, जो मिश्रित और अदृश्य फल का प्रतीक होता है, भी कार्यस्थल में अच्छा समय नहीं हो सकता है और मानसिक दबाव को बढ़ा सकता है।
इसके परिणामस्वरूप आपको अपने सामाजिक और पेशेवर जीवन में अत्यधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता हो सकती है, ताकि आप सहकर्मियों के साथ सुखद और अनुकूल रिश्तों को बनाए रख सकें और आपके कार्यस्थल में तनाव को कम कर सकें। वर्तमान समय में राहु और गुरु की युति आपकी कुंडली के चार भाव में है, जिसके कारण ये समय और आने वाला समय आपके करियर में स्थिरता लेकर आएगा। जो अस्थिरता राहु द्वारा आपके करियर को लेकर पिछले कुछ महीनों से बानी हुई थी, वो गुरु द्वारा काम होगी। आने वाले समय में कुछ नए अवसर आपकी नौकरी में, आपके बिजनेस में देखने को मिल सकते हैं। जो जातक प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं अथवा प्रॉपर्टी संबंधित कोई कार्य करते हैं, यदि उन्हें भी अपने कार्य संबंधित तनाव बना हुआ था वो दूर होगा। यदि आप पिछले कुछ समय से वाहन खरीदने का प्लान कर रहे थे परंतु नहीं खरीद पा रहे थे, तो इस समय आपकी समस्या दूर होगी। यदि आपकी प्रॉपर्टी को लेकर कोई विवाद बना हुआ था वो दूर होगा। वर्तमान समय में शनि देव आपकी कुंडली के दो भाव में हैं, जहां से शनि देव की दृष्टि आपकी कुंडली के आठ भाव पर, चार भाव पर और कुंडली के ग्यारह भाव पर होगी। ये समय आपकी सेविंग्स में धीरे धीरे वृद्धि करेगा। ये समय आपके फैमिली बिजनेस में स्थिरता प्रदान करेगा। किसी प्रकार का तनाव आपके फैमिली बिजनेस में दूर होगा। इस समय आप यदि अपनी पैतृक संपत्ति से किसी प्रकार का कोई ऐसा कार्य करते हैं जिससे दूसरों को लाभ हो, जैसे किसी गरीब को मुफ्त में शिक्षा देना, में दवाइयाँ बांटना इत्यादि, तो आपको शनिदेव के अत्यंत शुभ फल मिलेंगे और आपको आपकी मेहनत का बहुत ही शुभ फल मिलेगा। इस समय और आने वाला समय आपके कार्य के प्रति आपको बढ़ावा देगा और आप अपने कार्य को लेकर अधिक व्यस्त रह सकते हैं, जिसके कारण आपके वैवाहिक जीवन पर इसका नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकता है। 18 अक्टूबर के बाद का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी। इस समय सूर्य और बुध का गोचर कुंडली के दशम भाव में होगा, जिसके कारण मंगल, केतु और सूर्य की युति कुंडली के दशम भाव में बनेगी। जन्म कुंडली के दसवें भाव में केतु, मंगल और सूर्य की संयुक्ति के प्रसंग में सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं की मौजूदगी होती है। इस स्थिति के सकारात्मक पहलू में मंगल का प्रतिस्पर्धात्मक स्वभाव और सूर्य की ऊर्जा के साथ आपके कर्मचर्य क्षेत्र में उत्साह और समर्पण की ऊर्जा को बढ़ावा देते हैं। यह आपको अपने लक्ष्यों की प्राप्ति में मदद कर सकता है और आपके पेशेवर जीवन को सफलता की ओर पहुंचाने में सहायक हो सकता है। यह स्थिति आपके कार्यस्थल में नेतृत्व क्षमता को भी प्रवृत्त कर सकती है और आपको आदर्श कर्मचारी के रूप में जाने जाने का सौभाग्य दे सकती है। हालांकि इस संयुक्ति के नकारात्मक पहलू भी हो सकते हैं।
केतु की मिश्रित और अदृश्य शक्ति का प्रतीक होता है और यह आपके कार्यस्थल में अस्थिरता और असमंजस का कारण बन सकता है। यह आपके साथी कर्मचारियों के साथ मानसिक तनाव और अनुकूल नहीं संघर्ष को बढ़ावा देने की संभावना है। इसके बावजूद यह एक चुनौती के रूप में आ सकता है, जिससे आपको आत्मसमीक्षा करने और अपने कार्यक्षेत्र में सुधार करने का अवसर मिल सकता है। इसलिए केतु, मंगल और सूर्य की संयुक्ति कुंडली के दसवें भाव में एक दोहरा दावा और चुनौती हो सकता है। आपको सकारात्मक पहलुओं को बढ़ावा देने के लिए अपने लक्ष्यों के प्रति प्रतिबद्ध रहने के साथ मानसिक तनाव को संभालने और अपनी कार्यक्षेत्र में सुधार करने के लिए तैयार रहने की आवश्यकता है। अब हम चर्चा करते हैं स्वास्थ्य संबंधित ये महीना कैसा रहेगा। अक्टूबर महीने में पेट के नीचे के हिस्से से और आंखों से संबंधित कोई रोग परेशानी का कारण बन सकते हैं, क्योंकि आपकी कुंडली में शनि और शुक्र के विशेष स्थान हैं। शनि कुंडली के दो भाव में होने से आपके शारीरिक स्वास्थ्य पर दृढ़ प्रभाव पड़ सकता है और आंखों से संबंधित स्वास्थ्य समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती हैं, क्योंकि यह भाव आंखों के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। इसके साथ ही शुक्र कुंडली के आठ भाव में होने से पेट के निचले हिस्से से संबंधित समस्याओं को बढ़ावा दे सकता है। इसलिए अक्टूबर महीने में आपको पाचन संबंधित समस्याओं का सामना करने की संभावना है। यह हो सकता है कि आपको पेट की समस्याओं जैसे कि गैस, पेट दर्द या अन्य पाचन संबंधित दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अक्टूबर के चार से सात और अक्टूबर के 21 से 24 का समय आपको नींद आने में समस्या हो सकती है। इस समय आप मेडिटेशन अवश्य करें। अब हम चर्चा करते हैं वित्त संबंधित ये महीना कैसा रहेगा। वर्तमान में आपकी कुंडली में शनि वक्री अवस्था में द्वितीय भाव में है, जिससे आपके धन संचयन करने में कुछ समस्याएं आ सकती हैं। इसका मतलब है कि आपके वित्तीय स्थिति पर शनि की ग्रह संयुक्ति का असर पड़ सकता है और आपके धन संचयन को कमजोरी का सामना करना पड़ सकता है। यह संभावना है कि आपके अधिकांश व्यय घर परिवार से संबंधित होंगे। द्वितीय भाव में बृहस्पति की स्थिति यह दर्शाती है कि आपको अचानक खर्च बढ़ सकते हैं और इन खर्चों को उठाने में सक्षम नहीं हो सकते हैं।
इसके अलावा इस भाव में राहु का साथ होने से यह संकेत मिलता है कि आपको अपनी आर्थिक स्थिति की बढ़ोतरी करने के लिए धन खर्च करने में मजबूरी में हो सकता है और इससे आपकी आर्थिक स्थिति में बाधा आ सकती है। इस माह में भाग्यशाली ग्रह शुक्र आठवें भाव में हैं, जिसके परिणामस्वरूप आपको अपनी कमाई से पैसे बचाने में मुश्किलें हो सकती हैं। इस कारण आप कोई भी फैसले लेने में कई बार सोचेंगे। पाँच से आठ और अक्टूबर के 21 से 25 के दिनों में आपके लिए कुछ धन लाभ हो सकता है। यह समय आपके लिए निवेश का भी अच्छा हो सकता है। आपको अपने वित्त संबंधी उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सही समय पर कदम उठाने का मौका मिल सकता है। इसी तरह अक्टूबर के 17 से 19 के बीच आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी चाहिए। इस दौरान आपके वित्त संबंधित समस्याओं में बढ़ोतरी हो सकती है, जैसे कि अनिरीक्षित खर्चे या अनिवार्य व्यय। यदि आपके पास वाहन है तो अप्रत्याशित खर्चों की संभावना बनी रहती है। आपके घर में बिजली के उपकरणों पर भी अधिक खर्च होने की संभावना है। सामान्य रूप से अक्टूबर महीने में आपको अपने वित्त संबंधित मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए और वित्त प्रबंधन का सावधानीपूर्ण रूप से पालन करना चाहिए, ताकि आप आने वाले समय में अधिक समृद्धि और सुरक्षा का आनंद ले सकें। अब हम चर्चा करते हैं प्रेम जीवन संबंधित ये महीना कैसा रहेगा। आपके पार्टनर के साथ विवाद होने की संभावना है और इससे आपके रिश्ते में तनाव बढ़ सकता है। कुछ मामलों में यह स्थिति इतनी बिगड़ सकती है कि आप एक दूसरे से अलग होने का विचार भी कर सकते हैं। जो लोग प्रेम संबंधों में हैं, उन्हें इस महीने कुछ बोझिलाई जा सकती है, क्योंकि आपसी समझ की कमी के कारण नोकझोंक हो सकता है। इसके अलावा आप अन्य लोगों के साथ भी आपसी समझ में कमी के कारण बहस कर सकते हैं। दसवें भाव में मंगल की उपस्थिति के कारण प्रेम और वैवाहिक जीवन में राहत मिल सकती है। रिश्ते में मैच्योरिटी आ सकती है और आप अपने पार्टनर के साथ बेहतर संबंध बिताने में सक्षम होंगे। शुक्र, जो प्रेम का कारक है, आठवें भाव में है, जिससे वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव आ सकते हैं, लेकिन इसका कोई बड़ा प्रभाव नहीं होने की संभावना है। इस महीने आपको अपने प्रेम और वैवाहिक जीवन में सावधानी बरतने की आवश्यकता है, लेकिन इसमें बड़ी मुश्किलें नहीं होनी चाहिए। अब हम चर्चा करते हैं पारिवारिक जीवन संबंधित ये महीना कैसा रहेगा। अक्टूबर 2023 में मकर राशि के जातकों के पारिवारिक जीवन में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ग्रहों की अधिकांश स्थितियां अनुकूल नहीं हैं।
चौथे भाव में बृहस्पति के साथ राहु हैं, जिसके कारण पारिवारिक जीवन में कठिनाइयां बढ़ सकती हैं और साथ ही संपत्ति से जुड़े विवाद पैदा हो सकते हैं। इन समस्याओं के कारण घर में शांति का वातावरण प्रभावित हो सकता है। चौथे भाव में बृहस्पति की मौजूदगी के कारण परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य की कमी हो सकती है। ऐसे में जिन लोगों की जॉइंट फैमिली है, उनके परिवार में अलगाव की स्थिति की संभावना है। आठवें भाव में शुक्र की मौजूदगी परिवार के सदस्यों के बीच अहंकार की भावना पैदा कर सकती है। राहु के साथ चौथे भाव में बृहस्पति परिवार में मुश्किलें बढ़ा सकती है और परिवार के सदस्यों के बीच बातचीत बंद हो सकती है। आपको सलाह दी जाती है कि परिवार में समायोजन बनाए रखें, बातचीत जारी रखें, क्योंकि बातचीत से हर समस्या का हल निकलेगा। इसके अलावा चौथे भाव में स्थित राहु संबंधों में तनाव पैदा कर सकता है और चौथे भाव में बृहस्पति राहु की युति संपत्ति विवाद पैदा कर सकती है, जो परिवार के सदस्यों के लिए सबसे बड़ी समस्या होगी। इस महीने आपको परिवार में चल रही समस्याओं को हल करने में सफल होने की संभावना है, क्योंकि मंगल दसवें भाव में है, जिससे कोई बड़ी समस्या होने की संभावना नहीं है। इस महीने में आपके माता-पिता के साथ घर में तनाव बढ़ने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। 16 अक्टूबर के बाद का समय आपकी माता के स्वास्थ्य को लेकर भी घर में चिंता बढ़ सकती है। अब हम चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें अक्टूबर के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। हनुमान चालीसा का पाठ दिन में रोजाना करें, जो मंगल के दोष को दूर कर सकता है। गाय को दान दें, जिससे सूर्य की कृपा मिल सकती है। अपने पिता को सम्मान दें और उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। केतु के दोष को दूर करने के लिए लौंग के दान करें और अपने घर की दरवाजा दिन में खोलें। शनिवार के दिन काले तिल के बीज या तेल का दान करें। अपनी गर्दन के चारों ओर काले धागे में तांबे का सिक्का पहनें। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है, उनको 12 अक्टूबर और 26 अक्टूबर को प्रदोष व्रत करना चाहिए और उस दिन आपको सूर्य उदय से पहले उठकर स्नान करके शिव मंदिर जाना चाहिए और वहां 108 बार नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। आप इस दिन शिव चालीसा पढ़े और छोटी कन्याओं को भोजन खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी और विवाह में आने वाली अड़चने दूर होंगी। तो ये था मकर लगन के जातकों के लिए अक्टूबर 2023 कैसा रहेगा। शनि देव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।